डेट के इस फॉर्मूला के सीरीज में बारी है फॉर्मूला EOMONTH की। EO का मतलब है end of month. पहले मैं आपको कुछ सिंपल एग्जांपल्स दिखाता हूं। मान लीजिए आपके पास दो तारीख है, फर्स्ट जुलाई और इलेवेंथ जुलाई 2020 की। अब अगर आपको पहले डेट के अनुसार एंड ऑफ करंट मंथ निकालना है, यानी कि थर्टी फर्स्ट जुलाई, आप कह सकते हो कि हे, हम तो सिर्फ 30 को ऐड करेंगे और आंसर मिल जाएगा। लेकिन कल को अगर ये बन जाता है 11 जुलाई तो ऑब्वियसली आंसर सही नहीं होगा। हम चाहते हैं कि जब भी डेट चेंज हो वो मुझे उस महीने की आखिरी तारीख ही दिखाए। तो इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे EOMONTH का। कह रहा है स्टार्टिंग डेट, यानी कि पहला डेट आप चूज करें। उसके बाद अगर आपको सेम महीने की आखिरी तारीख चाहिए, इसका मतलब यह कि आप आगे भी नहीं जाना चाहते और पीछे भी नहीं मुड़ना चाहते, तो हम कहेंगे जीरो। जीरो का मतलब है जिस महीने में आप हो उस महीने की तारीख आपको end of month मिल जाएगी। लेकिन अगर आपने यहां पर 1 लिखा होता तो क्या गेस कर सकते मुझे आंसर में क्या मिलेगा? यस, थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त। इसी की जगह अगर आपने लिखा होता माइनस वन, तो गेस करके बताइए आंसर में क्या आना चाहिए। करेक्ट, थर्टीएथ जून। तो देखा दोस्तों, ये EOMONTH आपको देता है end of month और आपके पास फुल पावर है ई डेट की तरह कि आप माइनस वन या प्लस वन लिखकर पीछे आगे जा सकते हैं। अब इसके बेसिस पे अगर मैं आपसे कहता हूं कि मुझे जो डेट दिया गया है इसका फर्स्ट ऑफ मंथ बताइए, यानी कि जो भी तारीख है उस महीने की पहली तारीख मुझे यहां चाहिए, तो मैं कहता हूं इक्वल टू EOMONTH, इस डेट को मैंने चूज किया, लिख देता हूं कॉमा माइनस वन। इसका नतीजा यह है कि एक महीने पीछे जाएगा और उस महीने की आखिरी तारीख को कंप्यूट करके आपको देता है थर्टीएथ जून। अब ये थर्टीएथ जून पर अगर आप एक दिन और ऐड कर दें तो आपको मिल जाता है first of that month. So ऐसा है कि पहले गाड़ी थोड़ी पीछे लेके जानी है, उसके बाद एक कदम आगे। ध्यान रहे ये प्लस वन ब्रैकेट के बाहर है, क्योंकि ब्रैकेट के अंदर अगर आपने प्लस वन कर दिया तो इसका मतलब जीरो हो जाएगा, राइट। तो ये छोटा सा प्रोजेक्ट था, अभी मैं आपको इसके एप्लीकेशन के बारे में बताता हूं। बहुत बार कहा जाता है कि इनवॉइस का जो डेट है, यानी कि डेट ऑफ परचेज, उनके अनुसार आपको शायद कोई तरह का टैक्स पे करना पड़ सकता है। मान लीजिए फिफ्थ ऑफ नेक्स्ट मंथ, अगर आपने 16 जून 2015 को कोई सामान खरीदा है, इनवॉइस डेट उस तारीख की है, तो हो सकता है उसके ऊपर जो टैक्स था आपको 5 यानी कि फिफ्थ ऑफ अगले महीने नेक्स्ट मंथ तक पे करना है। तो इसके लिए हम लगाते हैं formula equal to EOMONTH।
पहले पता लगाते हैं कि उस महीने की आखिरी तारीख कौन सी है, करेक्ट, यानी कि थर्टीएथ जून। और इसके बाद आप कर दीजिए प्लस फाइव तो आपको मिल जाएगा फिफ्थ ऑफ नेक्स्ट मंथ। अब ये फिफ्थ ऑफ नेक्स्ट मंथ करना चाहें या ट्वेंटियथ ऑफ नेक्स्ट मंथ करना चाहें, ये आपकी मर्जी। लेकिन अगर आपको पता लगाना है कि ये दिन कौन सा था, तो हमारे पिछले एक वीडियो में हमने बताया था टेक्स्ट फॉर्मूला के अंदर अगर मैं डबल कोटेशन के अंदर तीन या चार बार डी लिखता हूं तो मुझे पूरा का पूरा आंसर एक झटके में मिल जाना चाहिए कि संडे था या मंडे। तो ये सारे फॉर्मूलाज फाइनेंशियल मॉडलिंग में बहुत काम आते हैं, टैक्स के अलग-अलग कैलकुलेशंस में काम आते हैं, एचआर के कैलकुलेशन में काम आते हैं। इन्हें जरूर प्रैक्टिस कीजिएगा।